हलो एवरीवन वेलकम बैक टू मिश्टर स्मार्ट टेकनिकल मेरे पास है पेटियम की तरफ से आने वाला साउंड बोक्स 2.0 जो कि इस बोक्स के अंदर है और अभी तक आपने एकर देखा है तो इस वाले को भी देख लिया होगा क्योंकि मार्केट में इसे भी बहुत दिन हो करने का प्रोसेस बताया था जिसमें किसी परकार का कोई रेंटल एपलिगेबल नहीं था मतलब किसी परकार का आपको कोई रेंटल नहीं देना जो कि मंतली 125 रुपे का चार्ड लगता है वो आपको नहीं देना उस टाइम पे दो ओफर चल रखे थे एक तो था किया ये वाला भी एक रुपे में मिल रखा था बट जो प्रोमो कोड लगा कि डिसकाउंट करते हैं उसके अंदर रेंट एपलिगेबल दिखा रखा था बट जो मैंने ओडर किया उसके अंदर किसी परकार का रेंट या पर नहीं दिखा रखा था और इसे यूज करते फो भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा और इस वीडियो के सब मैंन बात क्योंकि आप सबके बहुत सारी कमेंट भी आ रखे थे कि इसके उपर रेंड चार लगता है या फिर नहीं कोई बोल डाये कि रेंड प्रचार नहीं लगेगा तो वह वाला डाउट भी आपका इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा तो इस वीडियो को मिश्मत करना एंड तक देखना साथ ही में इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह के जब भी कोई नए वीडियो करते हैं कंप्लेट यहां पर जान रेते हैं जब भी आप पेटियम का साउंड बॉक्स ओडर करते हो वो डिलिवर्ड होता है तो इस परकार के कुछ बॉक्स में आता है आप देख सकते हो पेकेजिंग एक दम बढ़िया है आपको जो साउंड बॉक्स है वो बिल्कुल भी यहां पर तूट फूट के नहीं आएगा एकदम अच्छे तरीके से आपके सोब तक या फिर आपके घर तक डिलिवर्ड हो जाएगा सामने की तरफ आप देख सकते हो यहां पर पेटियम मो लिखा है जिस भी कुरियर डिपार्टमेंट की तरफ से है उसका यहां पर लोगो इस परकार का एक बोक्स मिलता है जिसमें है हमारा पेटियम का साउंड बोक्स जो कि साउंड बोक्स 2.0 है पहले वाला आप देख सकते हो स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा होगा और अभी जो साउंड बोक्स है वो नया है इसमें वो इसके साथ साथ बैक साइड में आ आता है जो कि मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कहां पी डलता है और किस परकार ये काम करता है साथ ही में इसका service case है मतलब जैसे आप payment accept करोगे क्या तुरंत बता देता है और जैसा कि आप सिम लग रखी है तो सिम में network सही से रहता है या फिर network आता जाता रहता है उस type से भी इस वीडियो में पता चल जाएगा बाकी आप देख सकते हो rechargeable battery है और मैं बात इसका battery कितना चलता है मेरे वाले का कितना चलता है क्योंकि अलग लग soundbox है आप पंगा हो उसका क्या पता एक दिन भी ना चले किसी किसी का 2-3 दिन भी चल जाए तो वो भी आप यहां पर देख सकते हो on screen confirmation जैसा कि मैंने आपको बता है back side में इसके screen है उस पे आप देख सकते हो कितने amount यहां पे receive हो है साथ ही में नीचे दिखा रखा है all in one payment QR तो इसमें सारो payment से मतलब सारी app से आप receive कर सकते हो payment जैसे phone पे google पे किसी सी पे आप receive कर सकते हो और बाकी इसके उपर कुछ न इस पर का sound box आता है वैसे जैसा कि मैंने आपको starting में बता दिया कि 15 दिन हमने इसे use कर लिया तो इस पर का कुछ sound box आता है जो कि polythin के अंदर आता है जो कि मैंने इसके polythin तो निकाल दी बाकि आप वाला जो आएगा वो polythin के अंदर आएगा साथी में यहां पे एक छोटा से यहां पे आ जाएगा बाकि मैं आपको इसे open करके दिखा देता हूं किस परकार का charger आता है इस परकार का एक charger है जिसकी cable के लिए यहां पे बहुत ज़्यादा है 2-3 meter के something तो आराम से होगी साथे में इस परकार का adapter आता है और जो charging cable हो C type है साथ से और पता नहीं है मेरे को confirm कि C type यह क्या बाकि दिखने से तो C type लगती है बाकि अपने smartphone को इससे connect मत करना क्योंकि इसका जो capacity है वो अलग होता है और हमारे smartphone का capacity वो अलग होता है बाकि दिखने से same C type सा ही लगता है तो हम इसे side में रख देती है और इसके अंदर कुछ नहीं है यही charging का जो box था वो इ user menu आता है साथ में ATL का sim आता है कई कई में Vodafone का sim भी आ जाएगा अगर आप चैक करोगे तो VA का sim भी हो सकता है बट मैंने आपे ATL का sim को यहाँ पे select रहने दिया तो ATL का post paid sim आया है जिसके उपर किसी परकार का कोई number नहीं है कहां पे डला हुआ है वो भी मैं आपको तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो otherwise आपको नहीं पता है तो live में आपको बता दूँँगा आप comment करके बता देना कि इसके उपर भी आपको वीडियो चाहिए गया और box के अंदर क्या क्या है वो भी आपको check कर लेना है कई बार क्या होता है हम order करते हैं बट box के अंदर सार में लिखा हुआ है कि क्या आपको ध्यान देना है और इसके अंदर light आती है तो कौन सी light कैसे blink करती है कब किसका क्या संकेत है वो आप यहाँ से देख सकते हो बाकी में आपको इस वीडियो में बताई दूँगा अब आता है मैन हमारा जो पेटियम का soundbox है इस परकार का है आ आप किसी भी UPI से payment accept कर सकते हो पेटियम wallet से कर सकते हो पेटियम postpaid से कर सकते हो और अगर आपकी सोप में पेटियम के और भी QR code लगे है तो किसी भी पेटियम की QR code को scan करके payment accept करोगे तो भी यह soundbox बजएगा अगर आपके मन में यह हो कि इसे ही scan करके अगर payment लोगे तब यह ये बोल के बताएगा आपके बास किसी भी परकार का Paytm का sound जो QR code है वो है तो आप उससे payment accept करोगे तब भी ये बज़ेगा अब देख लेते हैं इसका back side सबसे पहले आप लिखा है need help आपको एक mobile number मिल जाएगा जो कि Paytm के customer care का साथ ही में नीचे एक email ID मिल जाएगी जिसमें आपको आवाज आएगी और यहाँ पर है चार बटन है तो पहला बटन है on off का दूसरा बटन है प्लस मतलब volume high का तीसरा बटन है volume minus का फिर चोथा बटन है अगर आपने कोई payment accept किया है तो उसके repeat के लिए आप चोथे बटन को एक बार प्रेस करोगे तो फिर चे बोल के बता देगा आगे मैं आपको दिखाऊँगा कि किस परकार यह बटन काम करती है साथ ही में आप एक light है इसमें अलग अलग तरह की light जलती है जो कि charge लगाओगे तब अलग जलेगी नीचे की साइड में आप देख सकते हो soundbox का नाम लिख रखा है model number लिख रखा है साथ में इसका input capacity कितना है फिर नीचे made in India है मतलब Chinese product नहीं है Indian product ही है नीचे आप आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ जगह है तो इसे press करके से खोल लेते हैं यहाँ पे एक sim लगा हुआ है अगर आप मतलब VI का sim चाहते हो तो वहाँ पे आपको select करना होगा VI का post page sim तो वो आजाएगा मैंने आप एटल का select कर रखा है तो एटल का आजाएगा तो यह already लगा हुआ आता है अगर लगा हुआ नहीं आता इस packet के अंदर आता है तो आप इसके अंदर ऐसे लगा भी सकते हो तो अब हम इसे वापस off कर देते हैं मतलब इसको बंद कर देते हैं अब इस sound box को on करके देखते हैं कि ये किस पर कार काम करता है और screen किस पर कार काम करती है पुराने वाले में याप इस screen नहीं थी वो एक छोटा सा था जो कि only जो voice मतलब voice के through भी बता था अब इसमें याप स्क्रीन भी लगी है तो आप यहाँ पर देख सकते हो तो पहले power on करने के लिए इस वाले बटन को जो कि पहला बटन है power on का तो आपको इसे प्रेस करके रखना है जैसे आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर light आजाएगी तो आपको छोड़ देना है तो यह यहाँ पर on हो रखा है आप देख सकते हो वेलकम टू पेटियम हिंदी जब आपने order किया है तो यहाँ पर लिखाया होगा हिंदी में order करना है मतलब या फिर आप इंगलिस में सुनना चाहते हो तो थोड़ा सा आपको wait कर लेना है yellow light यहाँ पर blink कर रही है तो यहाँ पर आज का date दिखा रखा है connecting paytm दिखा रखा है अब थोड़ा सा हमें यहाँ पर wait कर लेना है जब आप नया नया लेते हो तब आपको इसका QR active करना होता है और थोड़ी देर यहाँ पर on करके रखोगे तो यह सी में यहाँ पर connect हो जाएगी अब जब भी यहाँ पर yellow light आजाएगी तो मतलब आपका जो paytm का soundbox है वो यहाँ पर on हो चुका है connect भी हो चुका है payment accept करोगे तो वो payment यहाँ पर बोल के बताएगा साथ ही में स्क्रीन पर भी बताएगा यहाँ पर volume कम जादा के लिए plus और minus के निसान है तो फिलाल इसकी volume बहुत जादा है तो मैं एक बार कम कर लेता हूँ इसे आपको 2-3 बार प्रेस कर देना है तो volume कम हो जाएगी साथ ही में बोल के भी बताएगा तो मैं प्रेस कर देता हूँ आपने देखा मैंने आपर volume एकदम minimum कर दिया है अब आपको चैक करना है कि last payment कितने रुपएक आया है और यह किस परकार काम करता है वो भी आप चैक कर सकते हो तो यहाँ पर 0 मान सकते हो इस परकार का बटन है एक बार आपको उसको प्रेस करना है तो यह last payment के बारे में यहाँ पर इस स्क्रीन पर दिखा देगा किस परकार देखना है वो भी आपको पता चल जाएगा साथे में बोल के भी बता देगा तो मैं इसे प्रेस करता हूँ आप देख सकते हो इस परकार यह शो करता है साथे में इस परकार बोल के बताता है बट मेरे को पता है अभी तक आपको सई से दिखाए नहीं दिया होगा क्योंकि इसमें लाइटिंग पूरी स्क्रीन पर जलती है तो सई से नहीं दिखता है तो मैं केमरा के पास करके आपको दिखा देता हूँ किस परकार यहाँ पे शो करता है आपने देखा इस परकार यह स्क्रीन पे शो करता है साथ में इसे दो तिन बार प्रेस करोगी न तो दिन के सारे पेमेंट बता देगा कि इतने पेमेंट आपने एकसेप्ट की है जो कि total amount इतनी रुपे का हो गया है अब बात आती है क्या मेरे वाले के rental chart नहीं लगता क्या क्योंकि बहुत सारे के मन में doubt है कि बाइस के अंदर rental chart लगता है कोई बोलड़ा की rental chart नहीं लगता है दूसरा offer यह था direct एक रुपाय शो कर रहा है जिसे आप payment करके ले सकते हो तो मैंने direct एक रुपाय पेमेंट करके लिया था बट उसके अंदर किसी परकार का rental chart नहीं दिखा रखा तो मैंने सोचा rental chart नहीं लगेगा अब मैं आपको यहाँ पर confirm करा देता हूँ कि मेरा rental chart यहाँ पर कटता है या नहीं वो भी आप देख सकते हो यहाँ पर pay team का soundbox 2.0 है एक रुपे में पर्चेज किया था जो कि delivered हुआ है 23 जून 2022 को और इसे 2-3 दिन मैंने ऐसे ही रख रख रखा था कि मतलब देखेंगे इसको यूज करना या नहीं क्योंकि मैं सोचा 125 रुपे मन्थली लगेंगे तो क्या फायता जितने का payment हम accept नहीं करेंगे उतना मतलब जो commission वगेरा नहीं आएगा तो उससे फायत ज्यादा तो यहाँ पर 4 लग जाएगा तो हम यहाँ पर 23 जून के बाद मतलब 24-25 आप बाढ़ सकते हो दो-तिन दिन इसे यूज नहीं लिया तो 3-4 दिन बाद इसे एक्टिव कर लिया यूज लेने लग गई तो जून महिने में यहाँ पर इसे एक्टिव करके यूज लेने लग गई उससे 125 रुपय डेबिट हो जाएंगे बट मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा चार्ज कितना लगा है तो सलेक्ट डेट रेंज पर क्लिक करते हैं जैसा कि हमने जून में यहाँ पर इसे एक्टिव कर लिया था लगना चाहिए तो वो भी नहीं लगा इसी के साथ वीवल पर क्लिक करते हैं दिस मन्थ जुलाई करते हैं जुलाई का ट्रांजिक्शन भी आप देख सकते हो इस ट्रांजिक्शन में कहीं पर भी 125 रुपय का चार्ट डेबिट नहीं हुआ वो सकता है इस महिने के एंड तक डेबिट भी हो जाए बाकि अभी तक डेबिट नहीं हुआ अगर आपने भी एक रुपय में पर्चेज किया अगर आपका भी कोई माउंट डेबिट नहीं हुआ रेंटल चार्ज के तहत जो कि मैंने आपको बताया कि प्रोमो कोड वाला नहीं होना चाहिए उसमें तो रेंटल चार्ज था बिना प्रोमो कोड वाले में रेंटल चार्ज शोर नहीं कर रखा तो आपका लगा या नहीं कमेंट करके जरूर से बताना बाकि इस वीडियो में आपको इतना जरूर बता सकते हूँ पिछले महिने का भी नहीं लगा इस महिने का अभी तक नहीं लगा तो साथ से फ्री भी हो सकते हैं बाकि पोस्ट बेट शीम है तो हम फ्री भी नहीं मान सकते तो इस महिने के end तक अगर चार लग जाएगा तो मैं नीचे आपको दिस्क्रिप्शन में उपर उपर लिख दूँआ कि इसमें रेंटल चार्ज 125 उपए लग रखा है अगर नहीं लगेगा तो इस महिने के बाद मतलब जुलाई के बाद अगस्त आएगा टो अगस्त के स्टाटिंग में आपको वाँपल लिखा मिल जाएगा किसी परकार का कोई रेंटल चार नहीं लगता है या फिर आपको थमडेल में मिल जाएगा ताकि आपको भी आपर कं Danielle के के लिखा है तो उसमें कोई rental charge नहीं दिखा रखा था, हो सकता है, free भी हो सकता है, बाकि rental charge भी लग सकता है, तो मैंने आपको complete unbox करके दिखा दिया कि soundbox के साथ क्या क्या हता है, कैसे ये काम करता है, कैसे on करना है, अगर आपको नहीं पता किसे activate कैसे करना है, comment कर सकते हो, next video आपको इस पर म समझ नहीं आता, तो आप मेरे को Instagram पर पूछ सकते हो, link description box में मिल जाएगा, साथ ही में नए-ने offer से चुड़े रहने के लिए, आपमारे टेलिग्राम चैनल को जोइन कर सकते हो, उसका link भी आपको वीडियो के description box और चैनल के about मिल जाएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जुरूर से कर लेना, साथ ही में बेल आइकन को और पर भी प्रेस करना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो है तो आपको notification मिल सकते हो, अभी तक आपने ये soundbox order नहीं किया, तो मेरे उस वीडियो को देख सकते हो, offer अगर अगर अवेलेबल है, तो आप भी order कर स लगते हो, वीडियो का लिंक भी description box में मिल जाएगा, इस वीडियो को end तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं next वीडियो में,